आज हम मनोविज्ञान की परिभाषा और मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पहले बात करते हैं मनोविज्ञान की परिभाषा। मनोविज्ञान या जिसे हम अंग्रेजी भाषा में साइकोलॉजी कहते हैं, साइकोलॉजी शब्द यूनानी भाषा के साइकी और logos P S Y C H E psyche और L O G A S logos शब्दों से मिलकर बना है। साइकी का तात्पर्य आत्मा से है और लोगास का तात्पर्य ज्ञान से है। इस प्रकार शाब्दिक अर्थ में साइकोलॉजी आत्मा का ज्ञान अथवा विज्ञान है। बाद में आत्मा शब्द को छोड़ दिया गया और ग्रीक दार्शनिकों ने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान कहा। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, मनोविज्ञान अर्थात मन का विज्ञान। मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान भी कहा गया है। वर्तमान मनोवैज्ञानिकों ने मनोविज्ञान की परिभाषा विभिन्न प्रकार से दी है, जो इस प्रकार है। पहला हम देखते हैं सी वुडवर्थ के अनुसार। इनके अनुसार मनोविज्ञान वातावरण के संबंध में व्यक्ति की क्रियाओं का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। दूसरी परिभाषा ई वाटसन के अनुसार, जिन्होंने कहा है मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है। तीसरा जेम्स ड्रेवर के अनुसार मनोविज्ञान वह शुद्ध विज्ञान है जो मानव तथा पशु के उस व्यवहार का अध्ययन करता है जो व्यवहार उस अंतर्जगत के मनोभावों और विचारों की अभिव्यक्ति करता है जिसे हम मानसिक जगत कहते हैं। चौथा, हिलगार्ड तथा एटालिनसन के अनुसार मनोविज्ञान की परिभाषा एक विज्ञान के रूप में दी जा सकती है जो मानव तथा दूसरे प्राणियों के व्यवहार का अध्ययन करता है। यहाँ स्पष्ट हो रहा है कि मनोविज्ञान सिर्फ मानव के लिए नहीं है, यह दूसरे प्राणियों के व्यवहार के अध्ययन की भी बात करता है।
इन सभी परिभाषाओं का निष्कर्ष यही निकलता है कि मनोविज्ञान में <clears throat> मानव व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। हालाँकि कुछ विद्वान इसमें ये भी कह रहे हैं कि मानव के साथ साथ दूसरे प्राणियों के व्यवहार का अध्ययन करता है, लेकिन अगर अधिकांश का निष्कर्ष निकालें तो यही निकलता है कि मनोविज्ञान में मानव व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। अब यह प्रश्न उठता है कि व्यवहार क्या चीज़ है? तो व्यवहार का जो एक कारण है वो बाह्य उत्तेजक या एक्सटर्नल स्टिमुलेशन इसके कारण उत्पन्न होता है। दूसरा प्रकार वह है जो केंद्रीय स्थान, स्नायु संस्थान या सेंट्रल नर्वस सिस्टम की तात्कालीन क्रिया के कारण होता है। पहले प्रकार के व्यवहार को प्रतिपक्षी व्यवहार कहते हैं और दूसरे प्रकार के व्यवहार को कार्यवाहक व्यवहार कहते हैं। अब बात करते हैं मनोविज्ञान का विषय क्षेत्र। कुछ विशेष क्षेत्र जिसमें मनोविज्ञान का अध्ययन किया जाता है, जैसे पहला समाज मनोविज्ञान। इसमें भीड़, समूह आदि का मनोवैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। समाज मनोविज्ञान सामाजिक क्षेत्र में समस्याओं, पूर्वाग्रहों, अपराधों आदि का अध्ययन करता है तथा इनके कारणों का पता लगाकर नियंत्रणों के उपाय के विषय में भी सुझाव देता है। दूसरा है विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान। इस क्षेत्र में अंतर्दर्शन, निरीक्षण और प्रयोग की विधियों द्वारा मनुष्य के मस्तिष्क की स्वाभाविक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तीसरा क्षेत्र है पशु मनोविज्ञान। इसमें पशुओं की क्रियाओं का भी अध्ययन किया जाता है। चौथा बाल मनोविज्ञान। यह काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है मनोविज्ञान का। इसमें संवेदना, प्रत्यक्ष, स्मृति, कल्पना आदि मानसिक क्रियाओं की उत्पत्ति और विकास का अध्ययन किया जाता है। पांचवा असामान्य मनोविज्ञान। इसमें वातोन्माद, आतंक, अंधापन, वाणीहीनता, वात रोग, सनक, भ्रांति, स्मृतिभ्रंश इत्यादि अनेक असामान्य व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। छठवां मनोविश्लेषण विज्ञान। इसके संस्थापक सिगमंड फ्रायड थे। फ्रायड ने स्वप्न, दिवा स्वप्न, लिखने बोलने की त्रुटियाँ, भूलना, हास्य विनोद इत्यादि बातों का विश्लेषण करके उनके अचेतन कारणों का पता लगाया और मनोविज्ञान के क्षेत्र में एक विशाल साहित्य का निर्माण किया। सातवां है प्रेरणात्मक मनोविज्ञान। इसमें जीव या व्यक्ति की उन आंतरिक प्रेरणाओं की व्याख्या की जाती है जिनको बाह्य जगत में संतुष्ट करने की चेष्टा की जाती है।
आठवां है लोक मनोविज्ञान। इसका मुख्य उद्देश्य किसी भी देश के आदिवासियों के अंधविश्वासों, पौराणिक कथाओं, संगीत, कला, धर्म आदि में निहित मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों की व्याख्या करना तथा आधुनिक समाज से उसकी तुलना करना होता है। नवा शारीरिक मनोविज्ञान। इसमें विभिन्न प्रकार की चेतनाओं, मस्तिष्क, सुषुम्ना, ज्ञान तंतुओं, ज्ञानेंद्रियों और मांसपेशियों के परस्पर संबंध का अध्ययन किया जाता है। दसवां बिंदु है मनोभौतिक विज्ञान। इसमें मानसिक प्रक्रियाओं, संवेदनाओं और भौतिक उद्दीपनों के बीच परिणात्मक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ग्यारहवां क्षेत्र है प्रयोगात्मक मनोविज्ञान। इसमें मनोविज्ञान को विज्ञान के पद पर आसीन किया गया है। यह प्रयोगों की सहायता से शिशु, बालक, किशोर, युवा, प्रौढ़ और वृद्ध मनुष्यों तथा पशुओं की विभिन्न बाह्य क्रियाओं जैसे बोलना, सीखना इत्यादि के सभी पहलुओं का अध्ययन करता है। तेरहवा व्यवहारिक मनोविज्ञान। मनोविज्ञान सिद्धांतों का विभिन्न मानवीय समस्याओं में सुलझाने में प्रयोग करना व्यवहारिक मनोविज्ञान में आता है। इसकी अनेक शाखाएँ हैं, जैसे नैदानिक मनोविज्ञान का क्षेत्र, शिक्षा का क्षेत्र आदि। और तेरहवा अंतिम बिंदु है सामान्य मनोविज्ञान। यह मनोविज्ञान का सबसे विस्तृत पहलू है। इसमें मनोविज्ञान का स्वरूप, विधियाँ, अन्य विज्ञानों से संबंध से लेकर सीखना, चिंतन, स्मृति, संवेदना, प्रत्यक्ष भाव, संवेग, व्यक्तित्व आदि का अध्ययन किया जाता है। एक बात और बता देना चाहता हूँ कि मनोविज्ञान का ज्ञान विज्ञान की अन्य शाखाओं से भी संबंध है, इसका अध्ययन भी मनोविज्ञान करता है, जैसे मनोविज्ञान और शरीर शास्त्र, मनोविज्ञान और समाजशास्त्र, मनोविज्ञान और जीवशास्त्र, मनोविज्ञान और दर्शन, मनोविज्ञान और तर्कशास्त्र, मनोविज्ञान और नीतिशास्त्र तथा मनोविज्ञान और सौंदर्यशास्त्र।